तो welcome crypto users, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। क्या अक्टूबर के बाद Bull Run Final है, आएगा? आज इसी के ऊपर हम यहाँ पर विस्तृत चर्चा करने वाले हैं, क्योंकि जिस टाइप से मार्केट ने यहाँ पर मूवमेंट दी है बीटीसी के कुछ तीन से चार दिनों में, उसको देखते हुए यहाँ पर एक संभावनाएं ज़रूर बन रही है कि हाँ, अक्टूबर के बाद जो बुल रन है उसके एक्सपेक्टेशन बन रहे हैं। इसके पीछे मैं कुछ आपको रीज़न बताऊंगा जिसके बेसिस पर आप भी यार ये देख पाएंगे कि हाँ यार बुल रन के काफ़ी बड़े तगड़े संकेत यहाँ पर मिल रहे हैं। तो एंड तक वीडियो वॉच करना, पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब। देखिए बीटीसी का थोड़ा सा आप रोल देखिए, पिछले सात दिन में बीटीसी इकसठ हज़ार से पहले चौपन हज़ार पर आ गया था, चौपन हज़ार से बाउंस बैक करता है और सीधे अट्ठावन पर पहुंचता है। वहाँ से मार्केट गिरता है, फिर से चौपन पर आता है और यहाँ से बाउंस बैक करके मार्केट फिर से उनसाठ हज़ार के करीब पहुँचता है। यानी कि एक चीज़ गौर करने वाली बात यह है कि बीटीसी को इन्वेस्टर खासकर बायर यहाँ पर गिरने नहीं दे रहे हैं। बीटीसी को पहले नीचे लाया जाता है, वहाँ पर एंट्री बनाई जाती है, ऊपर ले जाया जाता है। और पहले अगर आप देखेंगे तो यही ग्राफ साठ और सत्तर हज़ार के लगभग फेर खा रहा था, साठ सत्तर हज़ार के लगभग ऐसा हो रहा था। और अब ये जो फेर है ये चौपन से साठ हज़ार के बीच में होने लगा है। यानी कि पहले यहाँ होता था, फिर यहाँ हुआ, अब यहाँ पर ये मूवमेंट दिखा रहा है। इससे एक बार संकेत मिल रहे हैं कि जो बीटीसी की जो ग्रोथ आई थी उस ग्रोथ को यहाँ पर थोड़ा सा डाउन करना का प्रयास किया गया है पचास हज़ार डॉलर पर, और यहाँ से और थोड़ा नीचे ले जाने का प्रयास था व्हील्स का। लेकिन दूसरे जो तगड़े प्लेयर्स है, छोटे रिटेलर इन्वेस्टर, उन लोगों ने ये काम फेल कर दिया और मेरे हिसाब से मार्केट वापस चौपन से ऊपर निकल गया था, इसी वजह से निकला था। ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट को ये अगर व्हील्स गिराएगी तो थोड़ा बहुत और गिराकर ज़बरदस्त एंट्री यहाँ पर बनाएगी, जो मार्केट के बुल रन के तगड़े संकेत मिलते हैं। जब मार्केट इतना बढ़ने के बाद भी अगर नीचे नहीं गिरे तो इससे एक बात साबित होती है कि ये बुल रन के तगड़े संकेत है। और जिस टाइप से टॉप इन्वेस्टर, क्रिप्टो एडवाइज़र और एनालिस्ट एनालिस्ट ने यहाँ पर एनालिसिस किया है कि बिटकॉइन अक्टूबर के बाद तेज़ी से पंप करने वाला है और इस 2024 के एंड होने से पहले एक लाख डॉलर का जो स्वाद है वो चख सकता है। और इसकी पुष्टि कुछ संकेत यहाँ पर देते हैं कि हाँ यार ये पॉसिबिलिटी बन रही है मार्केट में, जिस टाइप से यहाँ पर संकेत मिल रहे हैं। कौन-कौन से, देखिए सबसे पहले तो ये समझिए कि बीटीसी अगर इस टाइप से बढ़ता है तो बीटीसी के संकेत की वजह से अल्ट कॉइन को ज़बरदस्त बूस्ट मिलेगा, ज़बरदस्त फ़ायदा होगा। यहाँ पर अगर बीटीसी को माने तो साठ हज़ार या सत्तर हज़ार से मात्र अगर दो सौ परसेंट, सौ परसेंट के बाद ऊपर चले गया मार्केट तो लगभग एक लाख डॉलर को अचीव कर लेगा। और मार्केट में अभी पॉजिटिव सिग्नल ये मिल रहे हैं कि मार्केट एक ही रेंज में घूम रहा है। इसका मतलब अगर मार्केट समय ले रहा है, इसका मतलब कभी भी बाउंस बैक कर सकता है।
एक बार फेड के जो ब्याज दरें है वो थोड़ा सा निर्णय जैसा भी हो हो जाए, उसके बाद ये फाइनल है कि इस बार ब्याज दरें कुछ भी रहे लेकिन उसके बाद एक ज़बरदस्त मूवमेंट दिखा देगा मार्केट, क्योंकि 2024 ख़त्म नहीं होने देगा मार्केट। और इनको पता है कि 2024 में जो बुल रन के एक्सपेक्टेशन हम मान रहे हैं वो यहाँ से ही जो है भारी जा सकता है। तो यहाँ पर btc की वजह से जो अल्ट कॉइन है उसमें ज़बरदस्त बूस्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा और इस कारण से जब btc अगर 200% भी बढ़ जाता है 2024 में तो इस हिसाब से अल्ट कॉइन में 1000% के लगभग की ग्रोथ आपको टॉप अल्ट कॉइन में देखने को मिल जाएगी। वही अगर हम मीम टोकन की बात करें तो मीम टोकन में यही ग्रोथ लगभग 1000% से ऊपर की रहने वाली है, जिसमें कोई सा भी कॉइन मान लो, शिबा, पेपे, बोंक, फ्लोकी, डॉग, ये सभी कॉइन ज़बरदस्त बूस्ट करेंगे। और इसके अलावा कुछ कॉइन और यहाँ पर जंप कर सकते हैं, जिसमें पेप केट हो गया, ट्रंप हो गया, मेगा ट्रंप और एक वो टाई मायरो कॉइन हो गया। इस टाइप के कुछ कॉइन और बुक ऑफ मीम टोकन, इनमें से कुछ भी पंप यहाँ पर उससे भी ज़्यादा कर सकते हैं। ये फाइनल है। तो ये तो थ्योरी हो गई कि बिटकॉइन बढ़ने से अल्ट कॉइन में ज़बरदस्त बूस्ट होता है, ये हमें पता है। अगला यहाँ पर एक जो बड़ा रीज़न लग रहा है, जो बुल रन के एक्सपेक्टेशन बन रहे हैं, वो है कि आने वाले समय में जो हाल्विंग हुई है ना, उसका इम्पैक्ट अभी तक मार्केट पर देखने को नहीं मिला है। क्योंकि हाल्विंग जब जब हुई है btc की, तब तब हाल्विंग के बाद मार्केट बढ़ा है, ये स्पष्ट संकेत है। यहाँ पर 2020 में जब हाल्विंग हुई थी उसके दो महीने के बाद, लगभग दो से ढाई महीने के बाद बुल रन शुरू हुआ था, जो कि एक ही बार में अनएक्सपेक्टेड रिटर्न दिया था। अगर आप देखेंगे तो जो कैंडल थी यहाँ पर, वो कैंडल दो तीन कैंडल ने ही मार्केट को सत्तर तिरसठ हज़ार पर पहुँचा दिया था और वही संकेत अब भी मिल रहे हैं यहाँ पर। यही जो ग्रोथ है वापस इस बार भी बुल रन में देखने को मिलेगी, क्योंकि मार्केट अभी उसी रेंज पे जैसे यहाँ पर घूम रहा था वैसे यहाँ घूम रहा है और यहाँ से सस्टेन करने के बाद ऊपर निकल जाएगा। तो ऐसे में हाल्विंग का जो अभी एक्सपेक्टेशन जो हम लगा रहे हैं ना, वो आना बाकी है। उससे जो मार्केट इंक्रीज होगा ना, वो ऑल टाइम हाई की तरफ जाएगा और सभी रिकॉर्ड अनएक्सपेक्टेड टूट जाएंगे। ठीक है, अगली जो मैं बात कर रहा हूँ वो व्हील्स की है। हमने यहाँ पर नोटिस किया है, मैंने काफ़ी समय से नोटिस कर रहा हूँ कि जो व्हील्स थी ना, उन लोगों ने पहले तो यहाँ पर 30-35 के आसपास btc को बाय किया था और इसी टाइप से कुछ अल्ट कॉइन में भी उन्होंने इन्वेस्ट किया था। उसके बाद हमने देखा कि मार्केट ज़बरदस्त बूस्ट हुआ, 3-4 कैंडल से मार्केट 70 पर पहुंचा था पिछले 5 महीने के दौरान। 5 महीने में हमने देखा कि वो यहाँ पर आने के बाद उन्होंने सेल करना चालू कर दिया था, क्योंकि मार्केट ने ये जो कैंडल बनाई थी वो रेड बना दी थी। सेल होना हुआ मार्केट, और अब ये मार्केट को यहाँ पर से ऊपर नहीं ले जाना चाहते हैं।
व्हील्स का देखिए छोटे में भी प्रॉफिट बनाना का मन रहता है, क्योंकि उनकी जो क्वांटिटी रहती है वो लार्ज में रहती है, मतलब पैसा वो लार्ज में इन्वेस्ट करते हैं। तो मार्केट को वो कैसे भी करके पचास हज़ार पैंतालीस हज़ार तक लाना चाहते हैं और वहाँ से एंट्री बनाना चाहते हैं। कई व्हील्स ने यहाँ पर पैंसठ हज़ार पर भी ख़रीदा है, जैसे माइक्रो स्ट्रेटजी ने है, कुछ स्ट्रेटजी ने अभी कुछ व्हील्स ने यहाँ पर चौपन हज़ार पर जब btc पहुँचा था उस बार भी बाय किया था, मैंने न्यूज़ पे आपको बताई थी। और भी अभी यहाँ पर व्हील्स एंट्री नहीं ले रही है क्योंकि मार्केट को और गिराना ये चाह रही है। तो कुछ लोगों ने btc पर को पे बाय किया है व्हील्स ने, कुछ व्हील्स ने उसी टाइम अल्ट कॉइन को खरीदा है और कुछ ने उसी टाइम मीम टोकन को खरीदा है। क्योंकि जब btc गिरा था ना उस टाइम अल्ट कॉइन तेज़ी से गिरे थे और यहाँ तक कि मीम टोकन में 40 से पचास हज़ार तक का डंप देखने को मिला था। उस बीच इन लोगों ने बाय कर लिया है और अब मार्केट यहाँ से बूस्ट करेगा और वैसे भी हाल्विंग के दौरान मार्केट बढ़ता है, तो ऐसे में सबको ये बात श्योर है कि मार्केट एक लाख डॉलर btc को पार कर देगा इस 2024 में और 25 में I think डेढ़ से ढाई लाख डॉलर तीन लाख डॉलर तक का भी जाने का एक्सपेक्टेशन बन रहा है, जो कि एक स्ट्रॉन्ग यहाँ पर जो है न्यूज मिल रही है। तो ये कारण है कि व्हेल्स की स्ट्रेटजी को समझो, उस हिसाब से हम ये कह सकते हैं कि अक्टूबर के बाद बुल रन का फाइनल जो काउंटडाउन है वो स्टार्ट हो जाएगा। अगली हम बात कर लेते हैं ईटीएफ। देखिए ईटीएफ का डायरेक्टली इनडायरेक्टली बड़ा रोल रहेगा मार्केट को बूस्ट करवाने में, और हमने देखा है कि मार्केट इस टाइप से ईटीएफ की वजह से बड़ा बूस्ट होगा। btc ETF में पैसा आएगा, उधर ethereum ETF में पैसा आएगा। उसके बाद ही अगर हम देखें तो अभी सोलाना के ईटीएफ की फाइलिंग हो चुकी है। मेरे हिसाब से 2024 खत्म होने से पहले सोलाना के ईटीएफ की परमिशन यहाँ पर मिल जाएगी। तो कहीं ना कहीं इस माध्यम से जो लोग अभी तक क्रिप्टो से दूर थे, जो क्रिप्टो को गलत नज़रिए से देखते थे, वो लोग भी यहाँ पर ज़बरदस्त एंट्री बनाएंगे और उसकी वजह से मार्केट में एक जो बूस्ट है वो देखने को मिलेगा और वो कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली योगदान जरूर देगा मार्केट की ग्रोथ में। तो आप तैयारी कर सकते हैं कि यार अक्टूबर के बाद फाइनल बुल रन की जो है संभावनाएं यहाँ पर बन रही है। शिबा की अगर मैं बात करूँ तो शिबा से एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं कि ये मीम टोकन की कैटेगरी में अभी के हिसाब से शॉर्ट टर्म में दूसरे या तीसरे पैदान पर रह सकता है। हो सके पे पे आगे हो जाए या फिर फ्लो के आगे हो जाए या फिर शिबा ही नंबर वन रहे, लेकिन सब चीज़ों की तुलना में कहीं ना कहीं शिबा दूसरे तीसरे पैदान पर रह सकता है प्रॉफिट में। लेकिन ये मैं केवल 2024 की बात कर रहा हूँ। अगर 25 और बुल रन के एंड तक होते होते अगर हम देखेंगे तो अगर सब कुछ ठीक रहा तो शिबा नंबर टू या नंबर वन की क्रिप्टो करेंसी मीम टोकन में हो सकती है, जिसमें सबसे ज़्यादा पैसा आएगा। क्योंकि जिस टाइप से शिबा में अलग अलग टाइप की न्यूज़ देखने को मिली है, जैसे कॉइन बेस से निकली थी फ्यूचर ट्रेडिंग की, कॉइन बेस से एम पेमेंट एक्सेप्ट की, उसके अलावा वीज़ा से इनका पार्टनरशिप, और भी कई न्यूज़ है, कई प्रोजेक्ट है और अपडेट है, उसके आधार पर शिबा दूसरे या तीसरे नंबर की मेम टोकन की सबसे बड़ी प्रॉफिट देने वाली कॉइन्स बन सकती है।
और अगर ये सही रहा तो मेरे हिसाब से टॉप फाइव की बड़ी क्रिप्टो करेंसी रहेगी ओवरऑल, जो सबसे ज़्यादा रिटर्न देगी। तो आप इससे आश्वस्त रहिए कि शिबा नहीं बढ़ने वाला है, डेफिनेटली बढ़ेगा, क्योंकि एक्सपर्ट की राय यही है। एक्सपर्ट इसी दिशा में सर्वे कर रहे हैं, इसी दिशा में उनके ओपिनियन है जो कि काफ़ी अच्छे संकेत की ओर इशारा कर रहे हैं। तो डोंट वरी, अक्टूबर के बाद फाइनल बुल रन के काउंटडाउन आप स्टार्ट होते हुए देखेंगे और वो एक्सपेक्ट रिटर्न पाएंगे जिसके आपने कल्पना की थी। तो आई होप वीडियो एंजॉय किया होगा। मिलते हैं नए वीडियो में। आप क्या सोचते हैं बुल रन के बारे में, अपनी राय कमेंट्स में ज़रूर लिखिए।